ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
Hello everyone, welcome to another morning update. And आज की मॉर्निंग काफ़ी ज़्यादा रेड है, बिल्कुल आप देख रहे हो हर जगह यहाँ पे रेड ही रेड हो रखा है। केवल एक्स टी और सिया कॉइन जैसे कुछ कुछ कॉइन्स है जो यहाँ पे ग्रीन दिख रहे हैं, लेकिन ओवरऑल यहाँ पूरा रेड है। अब इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है bitcoin taking a sudden dump. यहाँ पे bitcoin ने एक बहुत बड़ा डंप लिया है एंड वो ट्वेंटी एम ए से रिजेक्शन हुआ है फोर आवर्स में। यहाँ पे हम देख सकते हैं ये रिजेक्शन के बारे में हम कल बात कर रहे थे कि यहाँ से ऊपर जाएगा तो हम अच्छा खासा मार्केट देख सकते हैं। एंड अगर आपको एक ऑर्डर प्लेस करना है तो इसके ऊपर का वेट करोगे तो रिस्क मिनिमाइज होगा। तो ये रिस्क था वहाँ पे and it has played out pretty bad right now. बिल्कुल यहाँ पे अच्छा खासा डंप आ गया है and we are testing the final support here, that is forty six thousand nine hundred का लेवल जो है। एंड यहाँ पे इसके बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट्स हैं हमारे वो थोड़े से दूर हैं, दैट इज़ एट forty six thousand eight hundred से forty six thousand two hundred dollars का जोन। तो अभी वहाँ पे नहीं पहुँचा है। आप देख रहे हो यहाँ पे we have a reversal at forty six thousand five hundred, but day candle के हिसाब से देखें तो हमने जो ये ट्रेंड लाइन मेंटेन करके चल रहे थे इट हैज़ बीन ब्रीच्ड। अभी ब्रीच हो गई है, ब्रोक नहीं हुई है। अभी ब्रेक करने के लिए वन डे को इसके नीचे एंड होना होता है, तो अभी ब्रेक नहीं हुई है। तो अभी जो हम टू जोन्स इमीडिएटली देखेंगे वो वन डे के उसमें होंगे। अभी फोर आवर्स में देख के कोई फ़ायदा नहीं है, वन डे पे आपको फोकस करना है। तो हो सके इस टाइम कोई ट्रेड्स मत लेना फ्यूचर्स में, क्योंकि मार्केट बहुत वॉलेटाइल है and this could go either way right now. यहाँ से बाउंस भी हो सकता है बहुत तगड़ा एंड यहाँ से बहुत ज़्यादा डिप भी हो सकता है। तो अभी हमारे पास two hundred M A and twenty M A ये दो लोग हैं जो अभी हमें सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। एंड वन डे कैंडल कहाँ क्लोज होती है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कल साढ़े पाँच बजे कहाँ क्लोज होगी। अगर ये इन दोनों के नीचे क्लोज हो जाती है तो we are going to see a very very sharp dump, बहुत शार्प एक डंप आएगा एंड वो डंप बहुत बुरा होने वाला है। And we should be seeing B T C around forty two thousand in case वो डंप यहाँ आता है। तो इसके बाद आपका क्या प्लान है, मतलब अगर आप लॉस में चल रहे हो तो क्या करना चाहिए? तो अगर आप स्पॉट्स में लॉस में चल रहे हो तो there is something you can do, that is sell into B T C. अगर आप bitcoin के पेयर्स में देखोगे तो यहाँ पे ज़्यादा नहीं गए हैं मार्केट नीचे, क्योंकि bitcoin और ऑल्ट्स दोनों एक साथ नीचे गए हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा बेटर आपको मिल जाएगा रेट। एंड bitcoin में रहोगे तो बाद में आप यूज़ करके बाय भी कर सकते हो bitcoin के पेयर में, ठीक है। So that's one thing you can do. And अगर आप इस टाइम पे हो एक लॉन्ग ट्रेड में फंसे हुए, ठीक है, क्योंकि कल हमने एक डॉट का लॉन्ग ट्रेड दिया था and that is not going well right now, तो यहाँ पे उसका हमने स्टॉप लॉस भी दिया है and that is below M A and this support level. तो इसके नीचे अगर वो आ ही जाता है तो that will be very bad. तो स्टॉप लॉस के अराउंड आपको लॉस लेना, I think you were in it, ठीक है। जब आप ट्रेड ले रहे थे तो स्टॉप लॉस के साथ ही ले रहे थे।
तो if you can take it take that loss wait for it ठीक है। इसके बाद कुसामा का देखते हैं। कुसामा का हमारा जो स्टॉप लॉस है that is around two fifty six dollars ठीक है two hundred fifty six dollars क्योंकि लास्ट सपोर्ट हमारा वहीं पे है प्लस ये ट्रेंड लाइन के भी नीचे आ जाएगा। तो उसका हम वेट करेंगे, मैं पर्सनली उसका वेट करूँगा। I can take that loss that's why took the trade बाकी कल रिस्क तो था ही, सबको पता है। इसके बाद आते हैं क्या बाइंग आपको करनी चाहिए। Buying I will not suggest right now ठीक है, क्योंकि मार्केट अभी बहुत ज़्यादा रेड है। अगर हम फोर आवर्स में देखते हैं एक बड़ा सा ग्रीन रिवर्सल तो आप बाई कर सकते हो, लेकिन उसका थोड़ा अनलाइकली सा सिनारियो है इस टाइम पे। अभी का अगर हम सपोर्ट्स देखें तो अपना forty six thousand eight hundred से forty six thousand two hundred dollars that is the main support zone right now जिस पे हम अभी ऑपरेट करेंगे। तो उसके अराउंड हम रहते हैं। थोड़ा सा आई थिंक वेट करना चाहिए। इस आज का आज ट्रेड लेना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, ठीक है। मतलब D C A D C A type आप कर सकते हो, लेकिन it's better to take profits into B T C right now then you know go out and take some trade जिसमें तुम फंस जाओ, ठीक है। तो आज के दिन वेट करो, देखो कि यहाँ रिकवरी होती है या नहीं होती है, डे कैंडल कहाँ क्लोज होती है, then next day you guys can trade. बाकी दैट्स इट फॉर टुडे. बाकी आपकी मर्जी है, it's not a financial advice video. I will see you in the next one.